दोरैठा की सड़क जिस कॉलोनी में है, उस कॉलोनी के आसपास टीम इंडिया के क्रिकेटर दीपक चाहर, भारतीय महिला टीम की क्रिकेटर दीप्ति शर्मा और डांसर स्पर्श का भी घर इसी कॉलोनी में है। कुछ लोगों ने अपना मकान कहीं और बना लिया है, लेकिन गरीब लोग आखिर कहाँ जाएँ? एक मिडिल क्लास फैमिली के लोग अपनी जीवन भर की कमाई से मकान खरीदते हैं।
एक और बानगी आपको दिखाते हैं सड़क की, ये देखिए आप, ये गाड़ी आ रही है, ये काफ़ी बड़ी गाड़ी है, इसका चैम्बर जो आगे का जो बोनट है वो भी पानी में डूबता हुआ नज़र आ रहा है। जहाँ से एयर जाती है गाड़ी की, जो बोनट लगा नीचे की तरफ, जो प्लास्टिक का जो इसका फाइबर का है वो भी डूब गया है। आप तस्वीर देख सकते हैं साहब, लोग गाड़ी निकालने में यहाँ हिचकिचाते हैं, कतराते हैं, लेकिन लोगों की मजबूरी है, इतनी लंबी सड़क से कोई जा नहीं सकता है। बड़े अफसोस की बात है, चौदह सालों से किसी ने भी इधर संज्ञान नहीं लिया, चाहे वो जनप्रतिनिधि हो या अधिकारी हो या जो है यहाँ के ग्राम प्रधान हो, तमाम तरह के यहाँ पर लोग व्यवस्था देखने के लिए हैं। एक सज्जन यहाँ मौजूद हैं, हम उनसे बात करते हैं। आप जी, क्या नाम है आपका?
जी, मेरा नाम प्रहलाद सिंह है।
अच्छा, ये बताइए कि इस कॉलोनी में आप कौन-कौन से लोग पहले रहते थे, बड़े नाम कोई हैं सर?
यहाँ से बहुत बड़ी प्रतिभाएँ निकली हैं। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेटर दीपक चाहर, राहुल चाहर, जो कि हम जिस जगह पर खड़े हुए हैं यहाँ से नज़दीकी उनकी पिच थी। हम लोगों के साथ वो हमारे छोटे बच्चों के साथ में खेले हैं और आज जो है राहुल चाहर के पिताजी अपना मकान बेच के जा चुके हैं। दीपक चाहर का पड़ोस में मकान है, बगल में ही है और केवल वहाँ पे उनकी माँ रहती हैं, बाकी का परिवार यहाँ से जा चुका है। और बाकी यहाँ पे एक दीप्ति शर्मा नाम की जो अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेटर हैं, उनका मकान भी पास में है। स्पर्श श्रीवास्तव हैं जो खेलो इंडिया में डांसर डांसर रहे हैं, उनका भी मकान यहीं पर है। लेकिन ये सारी प्रतिभाएँ यहाँ से पलायन कर चुकी हैं। आखिरकार ये क्या हो रहा है कि हमारे बच्चे अगर प्रतिभावान बन जाते हैं तो वो यहाँ से पलायन कर जाते हैं। इसका मतलब हम लोगों को ऐसे ही रहना पड़ेगा।
ठीक है जी, आप आगे आइए। जी, आप ये बताइए कि यहाँ इतने सारे नाम बताए इन्होंने, दीपक चाहर, दीप्ति चाहर, राहुल चाहर, एक डांस इंडिया में कोई है इस पर श्रीवास्तव, वहाँ यहाँ रहे लोग, मकान बेच के चले गए लोगों ने यहाँ पर, तो क्या आप भी मकान बेचना चाहते हैं?
इस पर श्रीवास्तव। कोशिश तो पूरी है, परंतु सर उनके पास में एक मौका था कि इस लेवल पे खेल चुके हैं, उनके पास इतना पैसा आ चुका है। आप उस चीज़ के उसके बारे में सोचिए जिसके पास में पैसा नहीं है, वो यहाँ से क्या करेगा। उसने पूरे ज़िंदगी भर की पूंजी उसने पूरे अपने घर में लगा दी, जीवन काल में एक घर बना पाता है, अब वो दूसरा मकान कैसे खरीदेगा। तो सर पलायन अगर करके जाएंगे तो हम जाएंगे कहाँ, पैसा भी नहीं है, और जिस घर में हम रह रहे हैं वहाँ पे हमारा एंट्री नहीं हो सकता है। स्थिति इतनी ख़राब है सर, जब भी बारिश होती है या फिर बारिश भी नहीं होती है फिर भी यहाँ बच्चे स्कूल नहीं जा पाते हैं, इमरजेंसी में एम्बुलेंस नहीं आ पाती है। अगर आप 112 पे भी कॉल करेंगे तो टाइम से पुलिस नहीं आ सकती है। पंद्रह साल पहले खंभे लगाए गए जो कि पानी में गड़े हुए हैं, अब वो जंग खा रहे हैं। अगर वो किसी दिन गिरते हैं और किसी के चोट पहुंचती है या किसी की मौत होती है तो उसका कौन जिम्मेदार होगा सर?
तो मैं तो प्रशासन से यही कहना चाहूँगा कि समय रहते इसके ऊपर काम कर लिया जाए, नहीं तो स्थिति दिन ब दिन बिगड़ती जाएगी और किसी भी घटना के लिए वो खुद जिम्मेदार होंगे।
तो ये वो जगह है जहाँ पर क्रिकेटर दीपक चाहर, राहुल चाहर का घर हुआ करता है और यहाँ दीप्ति चाहर भी रहती हैं और स्पर्श भी यहाँ पर है जो डांस है डांस करते हैं। और इसके अलावा और भी तमाम डिग्निटी यहाँ पर रही हैं जिन्होंने अपना मकान तो बेच दिया है, चूँकि उनके पास पैसा था, अब लोगों के पास पैसा नहीं है तो अपनी जमा पूंजी लगाए हुए लोग अब आखिर कहाँ जाएंगे। सबसे बड़ी समस्या इस बात की भी है कि यहाँ अगर कोई घटना घटित हो जाए, ना तो एम्बुलेंस आ सकती है, ना ही यहाँ पुलिस आ सकती है, ना ही रिश्तेदार आ सकते हैं। इसके अलावा इससे बड़ी जो घटना वो है कि यहाँ के लोग अगर चाहें बारिश के दिनों में कि मार्केट चले जाएं या रोड क्रॉस कर लें तो वो भी इनके लिए संभव नहीं है। यहाँ तो जीवन हालात ऐसे हो गए हैं जैसे एक सांप के मुंह में एक छछूंदर अगर फंसती है, अगर वो उसको निगलता है तो अंधे हो जाती है, अगर अंदर लेता है तो मर जाता है। वही हाल इस सड़क का भी हो चुका है। कैमरा पर्सन राहुल साथ Vinod junior, Sea News Agra.